Bismillahirrahmanirrahim. Our today's lecture is <clears throat> qualities of a good presenter. कि एक अच्छे प्रेजेंटर में कौन कौन सी बेहतरीन क्वालिटीज़ हो सकती हैं, ये आज हम अपने लेक्चर में समझने की कोशिश करेंगे। तो आपके सामने ये एक स्लाइड है, तो इसमें यहाँ पर 28 बेस्ट क्वालिटीज़ बयान की गई हैं जो कि एक अच्छे प्रेजेंटर में होनी चाहिए। तो वो देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखता है वो कि adept non verbally, non verbal manner में माहिर होना चाहिए, एक्सपर्ट होना चाहिए कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को, बॉडी लैंग्वेज को यूज़ करना उसे आता हो। ये बेस्ट, ये एक पहली क्वालिटी है बेस्ट जो कि होनी चाहिए एक अच्छे प्रेजेंटर में। कहता है clear communication with body language, your non verbal communication, body movements, gestures, postures and facial expressions speak louder than your words. ये सब चीज़ें नॉन वर्बल जो चीज़ें यहाँ पर बयान की गई हैं, कहता है कि ये जेस्चर्स आपके आपके लफ्ज़ से ज़्यादा ये ऊंची आवाज़ में बोलने चाहिए, मतलब ये ऊंची आवाज़ में ये ज़्यादा प्रोमिनेंट होनी चाहिए। नेक्स्ट है अडेप्ट वर्बली, लफ्ज़ों का अंदाज़ उसे आता हो, कैसे बोलने हैं उसमें माहिर हो वो। Full speaking command, uses great words. Your verbal communication, the way you speak, can carry an audience. जिस तरह आप बोलते हैं, आपकी वर्बल कम्युनिकेशन जो है वो कहता है कि ऑडियंस को कैरी कर सकती है। कौन कौन सी चीज़ें? Your tone, inflections, उतार चढ़ाव, and volume, and how you pace, pause and enunciate. किस तरह आप बोलते हैं, रुकते हैं, तो ये चीज़ें सब की सब मैटर करती हैं आपकी ऑडियंस को कैरी करने में। इसके अपोजिट Speechified, in other words as if you are reading a written speech. ये इसके अपोजिट हो गया कि आप जैसे लिखी हुई कोई तकरीर पढ़ रहे हो, तो ये इसके अपोजिट एक बैड क्वालिटी है। फॉर द फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर ये चीज़ बयान की गई। नेक्स्ट है animated, full of life and excitement. Full of life होनी चाहिए आपकी प्रेजेंटेशन। आप लाइवली एनर्जेटिक मैनर में, फुल जो है तवाना अंदाज में, एक पुरजोश अंदाज में आपकी गुफ्तगू होनी चाहिए। इसके अपोजिट में लेथार्जिक है, यानी कि बिल्कुल ही ऐसे सुस्त जैसे मरा हुआ, तो यूँ गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। तो आगे है assertive, being strong and forceful, यानी कि जो बात आप कह रहे हैं आप पूरे वसूख से कहें, वो बात उस पर आपको ऐसे रोज़ रोशन की तरह उस पर यकीन होना चाहिए, क्योंकि आप उस बात के मुदल्लिल हैं, दलील देने वाले हैं। तो इस तरह जब आपको यकीन होगा तो फिर फिर ही आप उस बात पर वसूख से कह सकेंगे। This is in between the book ends of aggressive and passive. यहाँ पर कहता है कि ये अग्रेसिव और पैसिव के दरमियान दरमियान की कैफियत है। अग्रेसिव मीन जारहाना अंदाज में गुफ्तगू करना, किसी से लड़ना झगड़ना। पैसिव मीन ऐसी सुस्त रहना, अपनी बात की भी तायीद ना करना, तो ये पैसिव है। तो ये पैसिवनेस और एग्रेसिवनेस के दरमियान की एक हालत है जिसको उसने असर्टिव का नाम दिया। तो इसके अपोजिट में टिमिड, बुज़दिलाना अंदाज में बात ही ना कह सकना, ये इसका अपोजिट है, ये खसूसियत नहीं होनी चाहिए। तो आगे है जी एस्टिट्यूट। एस्ट्यूट मीन्स के जो है मौका शनास होना, अक्लमंद होना। Keen ability to accurately assess the situation. ये एबिलिटी होनी चाहिए कि आप किसी भी सिचुएशन को असेस कर सकें, उसका तजज़िया कर सकें, और पर्सन या किसी शख्स को।
And turn it into an advantage और फिर इस तरह करते हुए अपना फ़ायदा निकाल सकें सिचुएशन से या पर्सन से तो इस सूरत हाल को एस्ट्यूट कहा जाता है। इसके अपोजिट में अनइंटेलिजेंट है। चीयरफुल होना चाहिए आपको। नोटिसेबली हैप्पी एंड ऑप्टिमिस्टिक खुशगवार मोड में और इसके साथ साथ एक ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए आपको कि रोशन ख्याल होना चाहिए। Simply smile while you present जब आप प्रेजेंट करें तो आप पर स्माइल होनी चाहिए। तो इसके अपोजिट में है ड्रीरी मीन्स that जो है वो अफसरदा अंदाज में गुफ्तगू करना, नाखुशगवार होना। क्लियर इजी टू परसीव होना चाहिए। लिविंग नो डाउट कि आपको डाउट बिल्कुल ना हो। Attain clarity by testing your message beforehand अपने मैसेज को पहले टेस्ट कर लें, टेस्ट करके उससे क्लैरिटी हासिल कर लें। आपको अपनी बात पर जो है मुकम्मल एतमाद होना चाहिए। इसकी अपोजिट में है वेग, मुबहम, गैर वाज़ेह होना। नेक्स्ट है commanding being authoritative you should own the room while enabling your audience to freely participate. मतलब आप अथॉरिटेटिव होकर आपका जो रूम है उसमें सिर्फ आपकी अथॉरिटी ही चलनी चाहिए। आपकी ऑडियंस जो है वो आपके साथ पार्टिसिपेट करे, जिस तरह आप उनको जिस तरफ लेकर जाना चाहें वहाँ जाए। आ, मतलब जिस सोच पर, जिस थिंकिंग पर, जिस नुक्ता नज़र पर आप उन्हें कन्विंस करना चाहें, ऑडियंस उस पर कन्विंस हो। कॉन्फिडेंट लफ्ज़ से ज़ाहिर है कि मुतमईन पूरे एतमाद होना चाहिए जी आपको। आगे है जी क्रेडिबल कि आपकी बात जो है उस पर उस पर यकीन करने के काबिल हो वो, जैसे लिखा है कन्विंसिंग एंड बिलीवेबल होनी चाहिए। और नेक्स्ट है डायनेमिक। डायनेमिक मीन स्टिमुलेटिंग, तरगीब दिलाने वाली। मेक your audience think, अपनी ऑडियंस को सोचने पर काबिल बनाएं। It's one way to garner participation, means that आप उनको पार्टिसिपेशन की दावत दे रहे हों। इफ़ेक्टिव इफ़ेक्टिवनेस होनी चाहिए।
तो यहाँ पर है इफ़ेक्टिव होना चाहिए, successful in producing the desired result. जो आपका रिज़ल्ट है, जो आप चाहते हैं कि मैं at the end of presentation में इस काबिल हो जाऊं, तो वो होना चाहिए, इस कदर मुअस्सर हो आपकी presentation. Ultimately this is what your presentation is all about. Ensure your audience gets what they expect and you want. और अपनी ऑडियंस को इंश्योर करवाएं कि आप क्या चाहते हैं और आप वो क्या तवक्को करते हैं आपसे, तो वो उन्हें हासिल होनी चाहिए। तो ये एनर्जेटिक दोबारा फिर आ गया कि फुल ऑफ लाइफ होना चाहिए आपको। तो नेक्स्ट है इंगेजिंग, इंगेज करने वाली आपकी प्रेजेंटेशन होनी चाहिए। अट्रैक्टिंग एंड ऑक्यूपाइंग इंटरेस्ट, कि आपकी बात जो है अट्रैक्ट करने वाली हो। Another key quality, connect individually with both large and small audiences. कहते हैं कि उनसे इंडिविजुअली कनेक्ट रहें, मतलब इंडिविजुअली तौर पर भी आप उन पर नज़र रखें कि वो आपकी बात को पिक कर रहे हों, ना कि आप अपनी बात को वहाँ उन तक जस्ट फेंक दें। इस तरह नहीं होना चाहिए, बल्कि एक कनेक्शन होना चाहिए कि वो आपकी बात को रिसीव करें और आप अपने मैसेज को डिलीवर करें। तो ये हमने कुछ क्वालिटीज़ पढ़ी। तो वीडियो लंबी हो रही है, इस तनाजुर में आज का लेक्चर हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में इसको कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।